गुड मॉर्निंग। आज हम लोग जिसके बारे में जानकारी स्टोर करने चल रहे हैं उसका नाम है छोटी आंत। आज छोटी आंत के बारे में जानकारी स्टोर करेंगे, छोटी आंत से संबंधित समस्त फैक्ट कंप्लीट करेंगे, जो कि exam में जितने भी क्वेश्चन बनते हैं यहाँ से कंप्लीट हो जाएंगे। ध्यान से समझने की कोशिश करेंगे तो बहुत सारे क्वेश्चन जो आपके पेपर में मिलते रहते हैं छोटी आंत संबंधित कंप्लीट हो जाएंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, चित्र को ध्यान से देखें कि ह्यूमन बॉडी का स्ट्रक्चर आपके दिमाग में अगर बैठ जाएगा तो आप समझ पाओगे कहाँ की बात हो रही थी। सबसे पहले ये आपको दिख रहा है चेहरे के पास, मतलब मुंह का चित्र है। नीचे चलेंगे अगर तो सबसे पहले आपको मिल जाएगा यकृत, इधर वाला हिस्सा, ये ये है लीवर, यकृत, इधर आमाशय, इसके नीचे यहाँ आपको मिलेगा अग्नाशय। उसके बाद ये जो हरे कलर में दिख रहा है ये है बड़ी आंत, मोटी सी दिख रही है ना, इसके जस्ट नीचे आपको मिलेगा छोटी आंत। ये आमाशय वाला हिस्सा जो ये आया हुआ है ना, छोटी आंत का हिस्सा ही है, ये नीचे आकर ये इकट्ठा हुआ है। एक मिनट, ये देखिए, ये जो ढेर सारा ये इकट्ठा हुआ है ना, यही है छोटी आंत। इसके तीन हिस्से होते हैं छोटी आंत के। ऊपर वाला हिस्सा जो यहाँ आमाशय के पास से आया हुआ है, दिख नहीं रहा, यहाँ से एक तीर ऐसे जाके दिखाया गया है, तो यहाँ वाला हिस्से को बोलते हैं ड्यूडोनम, ध्यान रखना। उसके नीचे वाले हिस्से को क्या बोलते हैं, जेजुनम, और सबसे नीचे वाले भाग को इलियम। तो छोटी आंत के तीन हिस्से हैं, ड्यूडोनम, जेजुनम, इलियम, ध्यान रहेगा। तो चलिए फिर दूसरे जगह चलकर छोटी आंत को ही देखकर पढ़ते हैं। चलिए छोटी आंत को ही देखकर पढ़ते हैं। अब ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर ये छोटी आंत का अंदरूनी वाला हिस्सा ही है, ये लाल बड़ी आंत है, इसके किनारे किनारे है, और ये छोटी आंत है जो ये दिख रहा है पूरा, ये छोटी आंत है जो लाल कलर में दिख रहा है। अब है क्या है, ध्यान से देखिएगा, ये छोटी आंत का ऊपर वाला हिस्सा यहाँ पर जो लिखा गया ये आया हुआ है, इसको ऊपर वाले हिस्से को मतलब जो आमाशय से आकर जुड़ के नीचे आया हुआ है उसका नाम है डेडुनम, ड्यूडोनम। और उसके बाद वाला इधर वाला हिस्सा वो बोला जाता है जेजुनम। और जो सबसे नीचे वाला हिस्सा जहाँ से जाकर ये आंत जाके जुड़ती है बड़ी आंत से, उसे बोलते हैं इलियम, जो कि यहाँ पर लिखा गया है। एक मिनट, यहाँ पर देखेंगे, एक मिनट, यहाँ पर लिखा गया इलियम। इलियम आकर जुड़ता है यहाँ से, और यहाँ से छोटी आंत जाकर जुड़ती है बड़ी आंत से। बड़ी आंत में एक स्ट्रक्चर ये निकला हुआ है, उंगली जैसे दिख रहा है आपको, इसे बोलते हैं अपेंडिक्स। तो अपेंडिक्स बारे में फिर कभी चर्चा करेंगे, आज हम केवल छोटी आंत के बारे में चर्चा करेंगे। चलिए वापस पुराने चित्र पे चलते हैं और वहीं पर ज़्यादा समझ में आएगा, क्योंकि यहाँ नाम भी लिखा हुआ है, अच्छे से समझ में भी आएगा। ये जो हरे कलर में दिख रहा है ये वाला बड़ी आंत है, और ये जो ऊपर से आया हुआ है और यहाँ पर ऐसे मुड़ा हुआ है, ये पूरा भरा पड़ा है, ये छोटी आंत है। छोटी आंत का हिस्सा यहाँ आकर बड़ी आंत में मिल जाता है, और यहाँ बगल में जो निकला ये अपेंडिक्स बोला जाता है। आप जानते हो कि अपेंडिक्स बारे में अवशेषी अंग है, इसका कोई अब काम नहीं है। और जहाँ पर मिलता है छोटी आंत बड़ी आंत से जहाँ जुड़ती है उस स्थान को बोलते हैं सिकम। सिकम वह स्थान होता है ना जहाँ से दरअसल छोटी आंत में जो भोजन आता है बड़ी आंत में जाता है, बड़ी आंत से भोजन वापस ना जाए, वहाँ जिस स्थान पर है ये, मतलब कि जहाँ से जुड़ता है कि छोटी आंत से भोजन बड़ी आंत में जाए वापस ना लौट लौटे, उस स्थान को बोलते हैं सिकम। मतलब सिकम वह स्थान है जहाँ से छोटी आंत से भोजन बड़ी आंत में प्रवेश करता है। ठीक है, मतलब सिकम रोकने का काम करता है ताकि बड़ी आंत से भोजन वापस छोटी आंत में ना लौट पाए। ठीक है, आज हम केवल छोटी आंत के बारे में पढ़ेंगे। छोटी आंत के तीन हिस्से हैं, डेडोनम, जेजुनम और इलियम, यहाँ बता दिया गया। चलिए शुरू करते हैं। अगर छोटी आंत की बात करें तो ये इसको जो तीन भागों में बांटा गया है, तीनों भागों की अगर लंबाई कुल मिलाया जाए तो छोटी आंत की कुल लंबाई छः से कितना होता है जानते हो? छः से लगभग सात दशमलव दो मीटर तक, मान के चलो छः से सात मीटर तक होती है छोटी आंत की लंबाई। और चौड़ाई अगर देखेंगे, चौड़ाई मतलब ये वाली चौड़ाई, ये छोटी आंत की चौड़ाई जो होती है ढाई से तीन सेमी की होती है, लेकिन लंबाई छः से सात मीटर होता है। ठीक है, और एक बात, ये जो यहाँ अपेंडिक्स दिया है ना, अपेंडिक्स ये बताता है कि प्राचीन काल में जब मनुष्य शुरू शुरू में जन्म लिया था तब वो घास खाता था, और धीरे धीरे जब उसने देखो, जो मनुष्य और जो जानवर होते हैं उनमें अंतर ये होता है कि जानवरों की छोटी आंत बहुत लंबी होती है मनुष्यों की तुलना में, क्योंकि मनुष्य भुना हुआ खाना खाता है, गेहूं चावल खाता है, तो उसे पचाने के लिए बहुत दूर तक भोजन को जाने की जरूरत नहीं है, थोड़ी सी दूर जाने जाते जाते पच जाता है। लेकिन जब पहले शुरू में मनुष्य केवल मतलब कि ऐसे घास खाता था तो घास को पचने में टाइम लगता है, तो उसे काफ़ी लंबा रास्ता तय करना होता था। तो ये ये जो आज अपेंडिक्स छोटा सा दिख रहा है ना, पहले बहुत बड़ा हुआ करता था, तो भोजन इधर से आकर अपेंडिक्स में काफ़ी दूर तक जाता था ताकि वहाँ भी पच सके। ठीक है, धीरे धीरे मनुष्यों ने घास खाना बंद किया तो धीरे धीरे अपेंडिक्स का काम खत्म हो गया। तो धीरे धीरे अपेंडिक्स आज अवशेषी अंग में बचा हुआ, अपेंडिक्स में अब कुछ नहीं जाता पचने के लिए। पहले जब मनुष्य घास बहुत खाता था तो अपेंडिक्स में भी घास जाता था पचने के लिए, लेकिन मनुष्य ने घास खाना बंद कर दिया तो धीरे धीरे अपेंडिक्स का काम खत्म हो गया। तो अपेंडिक्स आज अवशेषी अंग के रूप में बचा हुआ है, इसीलिए जब कभी दर्द करता है तो अपेंडिक्स को काट के निकाल दिया जाता है। अपेंडिक्स का ऑपरेशन होता रहता है, आप जानते हो। तो छोटी आंत के बारे में बात करेंगे तो छोटी आंत की कुल लंबाई सात से छः से सात मीटर तक होती है और चौड़ाई ढाई से तीन सेमी तक होती है, पता है। और जो ये ड्यूडेनम वाला पार्ट है, ऊपर वाला जो भाग है, इसको जो ड्यूडेनम बोलते हैं, इसका हिंदी नाम है पक्वाशय बोलते हैं, पक्वाशय आप सुने होंगे, ध्यान रखना इसको। और ये जो चौड़ाई है तो वही है, लगभग ढाई सेमी तक सबकी है। और अगर इसके बारे में बात करें छोटी आंत के बारे में, तो छोटी आंत में हाँ, जो छोटी आंत का शुरुआत वाला भाग है, ये वाला, इसको अंग्रेजी के यू की तरह होता है, शुरुआत वाला भाग है, ये आकर ऐसे मुड़ा हुआ है तो अंग्रेजी के यू की तरह होता है। इसको आप थोड़ा सा ध्यान से ध्यान से इसको जानते रहिएगा कि पेपर में आता रहता है, ठीक है। और दूसरी बात, भोजन जब मुंह में जाता है तभी से भोजन का पाचन शुरू हो जाता है, क्योंकि मुंह में आते ही लार उसमें मिल जाता है, भोजन का पाचन शुरू हो जाता है। और भोजन उसके बाद ग्रसनी से होते हुए अमाशय में आता है, अमाशय के बाद अग्नाशय के पास से होते हुए, मतलब अग्नाशय के एंजाइम से मिलते हुए छोटी आंत में आता है। मतलब कहने का ये है कि भोजन का अंतिम पाचन छोटी आंत में ही होता है, इसको याद कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। भोजन का अंतिम पाचन कहाँ होता है? छोटी आंत में ही होता है, ठीक है। आगे आगे बढ़े जो आप भोजन करते हो ना, उसमें कार्बोहाइड्रेट होता है, प्रोटीन होता है, और क्या होता है, वसा होता है। तो क्या होता है कि जो भोजन में कार्बोहाइड्रेट होता है ना, वो जब छोटी आंत में आता है तो कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज और फ्रक्टोज में बदला जाता है। छोटी आंत में जो कार्बोहाइड्रेट आता है ना, उसको ग्लूकोज और फ्रक्टोज में बदला जाता है। और छोटी आंत में जो प्रोटीन आता है उसको अमीनो एसिड में बदला जाता है। किसमें बदलते हैं? अमीनो एसिड में। छोटी आंत में जो वसा आता है किसमें बदलता है? वसीय अम्ल में बदलता है और ग्लिसरॉल में बदलता है। ग्लिसरॉल समझते हो? एक चिपचिपा मुलायम सा पदार्थ होता है, जैसे आप ग्लिसरीन सुने हो, ग्लिसरीन, ग्लिसरीन का ही नाम ग्लिसरॉल है, अंग्रेज लोग इसे ग्लिसरीन बोलते हैं। तो ग्लिसरीन आप देखिए कितना चिपचिपा सा होता है, ऐसे ही ग्लिसरीन जैसा पदार्थ होता है ग्लिसरॉल जिसे बोलते हैं। ये क्या करता है? चिपचिपा बनाता है, मुलायम बनाने का, सॉफ्ट बनाता है, ठीक है। छोटी आंत में कोई प्रॉब्लम नहीं, आगे बढ़े। जो छोटी आंत है ना, इसमें जो आंत रस निकलता है उसका पीएच मान आठ होता है, लगभग आठ होता है। अगर पीएच मान आठ है तो कैसा होगा? अम्लीय की क्षारीय? सिंपल सी बात है, क्षारीय होगा, क्योंकि सात से कम होता है तो अम्लीय होता है, सात से ज़्यादा होता है क्षारीय होता है, सात पर कुछ भी नहीं होता है, ठीक है। और एक बात, जो आंत में रस निकलता है, मतलब जो भोजन को मिलाने का काम करता है, आपस में एकदम लिक्विड बनाने का काम करता है, उसे आंत रस बोलते हैं। आंत रस एक दिन में लगभग दो लीटर तक आंत रस निकलता है। इसीलिए कहा जाता है कि एक मनुष्य को, स्वस्थ मनुष्य को तीन से चार लीटर पानी, अधिकतम पाँच लीटर पानी रोज पीना चाहिए, क्योंकि दो ढाई लीटर तो आंत रस बनता है, इतने के आसपास लगभग एक लीटर तक लार बनता है, एक डेढ़ लीटर तक, एक डेढ़ दो लीटर तक मूत्र बनता है बॉडी में, इतना सब बनता है शरीर स्वस्थ रहने के लिए। और अगर आप पानी एक लीटर भी पी लेते हो तो इसमें क्या क्या बनेगा सोचिए आप, चीज़ें बहुत कम बनना शुरू हो जाएंगी, जिससे क्या होगा, बीमारियां शरीर में घर करने लगेंगी। इसीलिए क्या कहा जाता है, कम से कम चार से पाँच लीटर पानी रोजाना पीना चाहिए, पिया करें आप लोग। कुछ चीज़ें और जान लेते हैं। ये जो डेडुनम वाला भाग है ना, डेडुनम से एक हार्मोन निकलता है, उसका नाम है कोलेसिस्टोकाइनिन। कोलेसिस्टोकाइनिन हार्मोन निकलता है और सेक्रेटिन हार्मोन निकलता है, किससे? ड्यूडेनम से, ठीक है। जो जेजुनम है ये भोजन को फैला देता है। जेजुनम तो क्या करता है, छोटी आंत के अंदर भोजन को फैला देता है, जेजुनम वाला पार्ट। और क्या होता है, जो भोजन होता है उसके बाद पचने की प्रक्रिया शुरू होती है, ठीक है। और यहाँ पर एक प्रोटीन होता है, इसका नाम है इरेप्सिन प्रोटीन, वही भोजन को पचाने की प्रक्रिया शुरू करता है। छोटी आंत में ही लाइपेज एंजाइम मिलता है। कौन सा एंजाइम? लाइपेज एंजाइम। क्या करता है ये? वसा को तोड़कर वसी अम्ल में और ग्लिसरॉल में बदलता है, ठीक है। छोटी आंत में ही माल्टोज एंजाइम होता है। माल्टोज, ध्यान से सब बातें सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। छोटी आंत में माल्टोज एंजाइम होता है, क्या करता है? माल्टोज को तोड़कर ग्लूकोज में बदल देता है। छोटी आंत में सुक्रोज एंजाइम होता है। सुक्रोज एंजाइम क्या करता है? सुक्रोज को तोड़ता है, ग्लूकोज और फ्रक्टोज में बदल देता है। छोटी आंत में न्यूक्लियोटाइड एंजाइम होता है, क्या करता है? न्यूक्लियोटाइड को तोड़कर नाइट्रोजन युक्त क्षार और शर्करा प्लस फास्फोरिक अम्ल में बदल देता है, ठीक है। कोई प्रॉब्लम नहीं है, आगे चलें।
छोटी आंत में ही विलाई नामक एक संरचना पाई जाती है। विलाई आपको लिखाया भी गया होगा, विलाई नामक एक संरचना पाई जाती है। कैसी होती है? अंगुलियों के निशान जैसा होती है। ऐसे छोटी की आंत के अंदर ऐसे अंगुलियों जैसी बनती है, विलाई जैसी संरचना होती है अंगुलियों के निशान की तरह ऐसे। ये क्या करती है? ये फैलती और सिकुड़ती रहती है और ज़्यादा से ज़्यादा फैलकर पचे हुए भोजन को अपने अंदर खींच लेती है, अवशोषण कर लेती है, ग्लूकोज के रूप में बदलती है और ले जाती है, रक्त में मिलाती है। और कहाँ ले जाएगा उसके बाद? उसके बाद ये जाएगा कोशिकाओं में, जहाँ ऑक्सीजन की उपस्थिति में ये ग्लूकोज का दहन होगा और एटीपी के रूप में ऊर्जा बाहर आएगी, एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट। पढ़े होगे आप, ठीक। अब ये जो सिकम वाला हिस्सा था हमने आपको बताया था, ये दिख रहा है ना, ये सिकम लिखा गया है। ये जहाँ पर छोटी आंत बड़ी आंत से जुड़ती है वो सिकम वाला हिस्सा है। कभी-कभी क्या होता है, छोटी आंत का अपचा हुआ भोजन ही तो निकल के आता है बड़ी आंत, बड़ी आंत के रास्ते से ऐसे आता है और बाहर हो जाता है। बड़ी आंत को किसी दूसरी वीडियो में कवर करेंगे, क्या क्या विशेषताएं हैं उसकी। अभी छोटी आंत को देखते हैं। तो ये जो सिकम वाले के पास कभी-कभी मल मतलब अपचित भोजन, गंदा भोजन जमा हो जाता है, जिससे ये वाला पार्ट दर्द करने लगता है, यहीं पर इकट्ठा हो जाता है तो दर्द करने लगता है। इसको क्या नाम है? अपेंडिक्स, जिससे अपेंडिक्स वाला हिस्सा दर्द करने लगता है। इसको हिंदी में बोलते हैं उंडुक शोध बीमारी। क्या बोलते हैं? उंडुक शोध बीमारी, या फिर आप अपेंडिसाइटिस बोलते हैं, या फिर अपेंडिक्स जनरली जिस भाषा में बोलते हैं, साधारणतः गाँव की भाषा में अपेंडिक्स बोलते हैं। अब अपेंडिक्स में क्या होता है, यहीं पर मल जमा हो जाता है तो इस तरह मवाद भर जाता है और ये भाग दर्द करने लगता है, तो वही अपेंडिक्स की ऑपरेशन होता है। तो सर, डॉक्टर क्या करता है, यही वाला हिस्सा काट के निकाल देता है, क्योंकि शरीर में इसका कुछ काम नहीं है, पहले काम था अभी तो काम भी नहीं है, तो क्या करता है, काट के निकाल देता है। तो क्या बोलते हैं कि अपेंडिक्स का ऑपरेशन हुआ है। ठीक है, एक बात जानते रहिएगा, जो छोटी आंत में भोजन को सॉफ्ट बनाता है वो होता है ग्लिसरॉल। ग्लिसरॉल का कोई रंग नहीं होता, रंगहीन होता है, गंधहीन होता है, कोई गंध भी नहीं होता, महक भी नहीं होती, और एकदम चिपचिपा तरल पदार्थ होता है। ठीक है, छोटी आंत में माल्टोज एंजाइम भी पाया जाता है। क्या करता है? माल्टेज एंजाइम। वो क्या करता है? माल्टोज को तोड़कर ग्लूकोज में बदल देता है। ठीक, तो छोटी आंत से संबंधित बहुत सारे फैक्ट कंप्लीट किए हैं, और अगर इतना आप तैयार रखोगे छोटी आंत से आने वाली कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। देखो, आप पीछे वाले वीडियो में जाओगे तो आपको अग्नाशय के बारे में जानकारी मिलेगी, उसके पीछे वाले वीडियो में जाओगे तो आपको आमाशय के बारे में जानकारी मिलेगी, उसके पीछे वीडियो में जाओगे तो आपको दांतों के बारे में जानकारी मिलेगी या और जीभ के बारे में जानकारी मिलेगी। अगर आप शुरू से जैसे आप चित्र देखे थे आप शुरू से, वैसे अगर आप ध्यान से देख लेंगे, एक बार फिर से देख लो, जैसे ऊपर जाते हैं, अब यहाँ से देखो, यहाँ दांत है, यहाँ जीभ है, अब पाचन क्रिया तो यहीं शुरू हो रही है, यहीं पर लार ग्रंथियाँ हैं। अगर पीछे वाले वीडियो में जाओगे ना, इसी चैनल के पीछे वाले वीडियो में जाओगे तो आपको दांतों के बारे में जानकारी मिल जाएगी, जीभ के बारे में मिल जाएगी, लार ग्रंथियों के बारे में जानकारी मिल जाएगी, ग्रसनी के बारे में जानकारी मिल जाएगी। तो पाचन की क्रिया ही पूरी यहाँ पे वीडियो के रूप में पड़ा हुआ है, अगर पढ़ लेंगे, देख लेंगे ना, तो आपको पाचन की पूरी क्रिया समझ में आ जाएगी। उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ आमाशय की जानकारी पूरी मिल जाएगी, फिर उसके नीचे यहाँ अग्नाशय की पूरी जानकारी मिल जाएगी, और आज तो छोटी आंत की पूरी जानकारी मिल गई। ये सब पाचन वाले ही अंग हैं, तो अगर इनको कंप्लीट कर लेंगे तो पाचन से जितने भी क्वेश्चन बनते पेपर में एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। ठीक है, तो ध्यान से आप सबका रिवीजन करिए, अच्छे से पढ़िए।
और अगर चैनल पर पहली बार है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप पढ़ते रहें।